नमस्कार दोस्तों, welcome to study 24। Patna high court में जमीन सर्वे से जुड़ा हुआ केस दाखिल हो चुका है और इसमें बहुत जल्द जो है फैसला भी आएगा और उम्मीद है कि ये जो है सर्वे रुकेगा। क्यों रुकेगा, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे, क्योंकि जो है वरीय वकीलों के द्वारा जो है आरोप ये भी लगाया गया है कि हर जगह लूट खसोट मचा के रखा है। जहां भी कोई भी काम, कोई आदमी कागज़ निकालने या कुछ भी करवाने जा रहा है, वहां पाँच सौ हज़ार रुपये सभी से लिया जा रहा है। तो सर्वे में कहा गया था किसी से एक पैसा नहीं लिया जाए, लेकिन फिर भी हर जगह इंसान को खर्चा हो ही रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा बहुत ज़्यादा खर्चा, जिसके पास ज़्यादा ज़मीन है उसको ज़्यादा खर्चा हो रहा है। तो इसी के कारण जो है पटना हाई कोर्ट में केस दायर किया गया है और वकीलों के द्वारा जो है देखिए अखबारों में भी सूचना दे दी गई है। देख पा रहे होंगे यहाँ पे हिंदुस्तान का अखबार है ये, यहाँ पे इसमें भी आरोप लगाया गया है वकीलों के द्वारा कि जमीन सर्वेक्षण के नाम पर आर्थिक प्रताड़ना की जा रही है। आर्थिक मतलब पैसे की दोहन की जा रही है, हर जगह पैसे लिए जा रहे हैं, लोगों को प्रताड़ित की जा रही है। तो राज्य में चल रहे जमीन सर्वे पर सवाल उठाते हुए पटना हाईकोर्ट के वरीय अधिवक्ताओं ने कई आरोप लगाए हैं। तो वरीय अधिवक्ता यानी कि सीनियर वकीलों के द्वारा ये आरोप लगाया गया है कि वरीय वकील योगेश चंद्र वर्मा और कृष्ण प्रसाद सिंह ने ये कहा है कि गुरुवार को मीडिया से कहा है कि जमीन सर्वे के नाम पर लोगों को आर्थिक रूप से प्रताड़ित किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि ज़मीन मालिकों से कागजात मांगे जा रहे हैं। जैसा कि आपको पता ही है कि ज़मीन सर्वे में आपको फॉर्म भरना है, उसके साथ Vanshavali लगानी है, उसके साथ नया रसीद मांगा जा रहा है, जबकि सरकार के द्वारा कह दिया गया है कि पुराना भी चलेगा, लेकिन फिर भी आप चाहिए जमा करने तो वहाँ नया ही मांगता है। तो ये यही सब जो है पैसा का तो दोहन है ही है। आप जिस दस साल से बीस साल से जिनका रसीद नहीं कटा वो रसीद कटाएंगे तो वो पैसा तो जाएगा ही सरकार के खजाने में। तो सरकार का तो खजाना भर रहा है, लोग परेशान हो रहे हैं। बाकी रही आ, कि आप जाइए जमाबंदी निकालने जाइए, आप जमाबंदी के साथ साथ जो आपका खतियान है उसको निकालने जाइए तो उसमें खर्चा अलग। तो लोगों से जो है पैसे की बर्बादी हो रही है, जबकि सरकार के पास कागज़ है ही नहीं। बहुत सारे लोगों का जो है कागजात अभी आप चेक करेंगे ऑनलाइन पे तो अधिकतर ज़िले में बहुत सारे लोगों का आपको कागजात नहीं मिलेगा, यानी खतियान वगैरह नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि देखिए यहाँ पे बताया गया है, मैं आगे दिखाता हूँ। कैडेस्ट्रियल एवं रिविजनल सर्वे के बाद देश आज़ाद होने पर जमींदारों ने ज़मीन का रिटर्न दाखिल किया था, जिसमें ज़मीन का पूरा ब्यौरा था। मगर आज कई ज़िलों में ज़मींदारों के रिटर्न है ही नहीं, गायब हो गया वहाँ से। तो जमाबंदी और ये क्या बोलते हैं खतियान कहाँ से मिलेगा। तो कई प्रखंडों में जमाबंदी रजिस्टर दो जो होता है वो भी गायब है, या फिर उसका पन्ना गायब है, या फिर वो फटा हुआ है। सबसे पहले सरकार को ज़मींदारों के रिटर्न को सार्वजनिक करना चाहिए था, तब जाके आप सर्वे को शुरू करना चाहिए था, लेकिन कुछ किया नहीं सरकार, सिर्फ लोगों को परेशान किया गया। तो ताकि पता चल सके कि 1950 में भूमि किसके पास थी। अब देखिए रिविजनल सर्वे जब हुआ था उसके बाद से भी बात तैयार जो खतियान को आधार माना जा रहा है, तो खतियान को आधार माना जा रहा है, जबकि खतियान के बाद जब रिविजनल सर्वे हुआ था उसके बाद भी बहुत सारे ज़मीन बिके नया उन्नीस सौ में, उन्नीस सौ पचास के बाद उन्नीस सौ अंठानवे, संतानवे, छियानवे, पंचानवे जो भी था ईयर, सब में ज़मीन बिका ही है। तो अब नए जो ज़मीन बिके उसका खतियान में तो नाम रहेगा नहीं, क्योंकि जो रिविजनल सर्वे में जिसका सर्वे हुआ था उसका नाम रहेगा। अब आदमी लिया है उन्नीस दो हज़ार में, दो हज़ार ईस्वी में खेत, अब उसका खोजेगा खतियान तो निकलेगा दूसरे का नाम पे खतियान। तो यही सब प्रॉब्लम चल रहा है, इसी के कारण जो है वो केस हुआ है। जबकि रिविजनल सर्वे के बाद ज़मीन की बिक्री हो चुकी है। देखिए यहाँ पे भी बता दिया गया कि जब रिविजनल सर्वे के बाद ज़मीन बिक गई तो उसका खतियान कहाँ से आएगा। नया व्यक्ति खरीद लिया तो अब नया व्यक्ति का खतियान मांगेगा तो कहाँ से मिलेगा, जबकि रिविजनल सर्वे में पुराने व्यक्ति का नाम मिलेगा। इसलिए यही सब दिक्कत है और रिविजनल सर्वे को ही खतियान को ही आधार माना गया है। तो यही सब जो है गड़बड़ है। और पहले कर्मचारियों के जरिए राजस्व रिकॉर्ड जिसमें खतियान, Vanshavali, रजिस्टर दो और जमीन राजस्व रसीद आदि को दुरुस्त और नया किया जाना चाहिए था। उन्होंने कहा कि सर्वे तत्काल प्रभाव से टाला जाना चाहिए, क्योंकि अभी तक ये सब काम नहीं हुआ है, नया अद्यतन नहीं हुआ है, बहुत सारे अपलोड नहीं हुए हैं नेट पर, तो कैसे लोगों को आसानी होगी, जबकि इससे बहुत ज़्यादा ज़्यादातर लोगों को परेशानी ही हो रही है। खैर परेशानी होता तो कोई दिक्कत नहीं था, लेकिन खर्चा बहुत ज़्यादा लोगों को हो रहा है और काम भी नहीं हो रहा है। ठीक है, तो दोस्तों जुड़े रहिए हमारे साथ। जैसे ही और कोई नई सूचना आती है, ये निश्चित है कि ये ज़मीन सर्वे रुकेगा, आज रुके, कल रुके, परसों रुके, जब भी रुके, लेकिन रुकेगी, ये तो तय है, तय है। खैर बात करते हैं, अगर आपको इससे जुड़ी हुई और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप हमारे चैनल को जल्दी से Subscrib कर लीजिए, ताकि जैसे ही कुछ पता चले मैं आपके साथ शेयर कर सकूं। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।